नमस्कार मैं हम आपके साथ स्वीटे दिक्षित और आप देख रहे हैं न्यूस इंडिया लीवर हमारी शरीर का वो हिस्सा होता है जिसे अगर समस्या होने लगे तो शरीर की कई बीमार्या चपेड में आ जाती है लीवर खाने को बचाने के अलावा पाचन तंत्र को ठी करने का भी काम करता है साथ ही ये बौडी को इंफेक्षन से लड़ने की ताकत भी देता है पूरी बौडी को डीटॉक्स भी करता है अगर बार बार पाचन में दिक्कते आ रही हैं तो ये कमजोर लीवर की निशानी मानी जाती है खराब खानबान के कारण भी लीवर कमजोर पड़ सकता है दरसल आज कर लोग पॉस्टिक अहार की जगा फास्ट फूट जादा खाते हैं ये फूट लीवर ही नहीं बलकि हेल्थ को भी कई दूसरे तरीकों से नुकसान पहुचाते हैं लीवर को हेल्दी रखने के लिए घरेली नुस्के की मदद ली जाती है हम आपको बताएंगे ऐसे रेमेडी जो होम में मनाया जाते हैं पहला है डाइट लीवर को हेल्दी रखने के लिए डॉक्टर भी सला देते हैं कि हम कम से कम फास्ट फूट का सेवन करें और इतना ही नहीं दूसरा है हाइजिन जिन आइटम्स में आप खाना खाते हैं चीजों का सेवन करते हैं उसमें किसी दूसरे को खाना परोसनी की फूल ना करें ऐसा करने से हाईजिन मेंटेन करता है और प्लॉप्डम भी कम आती है ऐसा होने पर लीवर की हेल्थ को भी कम उचसान पहुशता है बात तिसने की करते हैं एक्सेसाइज किसी भी बिमारे को खतम करने या शरीर से हटाने के लिए उसके शरीर में उसका प्रभाव कम करना बहुत जरूरी होता है इसका कारण एक्सेसाइज करना बहुत ही एहम रोलने भाता है इतना ही नहीं इसे करने से फिट और हिट भी इनसा रहतता है कंजोन लीवर की मरीजों को भी रोजाना exercise करने की सलहा दी चाती है जिल लोगों का sugar level अच़ानक बढ़ गया होता है वो exercise का routine अपना कर इसे कम कर सकते है हालाकि जो लोग exercise नहीं करते और ना शक्षम होते है杵 वो वियायाम कर सकते है अब बारी आवला के आती है ये विटामिन C से भरपूर होता है और अगनेक्षे के अच्छे काम का इसको भी बढ़ावा देता है ये एक कप करेले के जूस में एक चमच आवले का पाउडर मिलाकर कुछ महीनों तक रोजाना पीजियो और देखिये आपके हेल्फ पे कितना जादा असर देखनों को मिलता है तो देख इस बात की इन तरीकों को अपने जीवन में उतारिया और रहिये फिट अल्वेज